हाय दोस्तों, आप लोग कैसे हैं? उम्मीद करते हैं अच्छे होंगे आप लोग। जा रहे हैं आज हम मूंगलेट बनाने। मूंगलेट बनाने के लिए हम मूंग का दाल दो घंटा पहले भिगो दिए थे। अब हम इसको इस तरीके से पानी में धुल करके छान लेंगे। ऐसे हम धुल लेंगे। हम लिए मिक्सर के जार, इसमें हम तीन मिर्चा लिए हैं, हरी मिर्च है, इसको डाल दिए हैं, लहसुन डाल दे रहे हैं इस तरीके से, अदरक है करीब डेढ़ इंच, इसको डाल दिए हैं और इसको हल्का सा हम मिक्सर चला देते हैं। हल्का सा पीस लिए हैं, इसमें आधा चम्मच हम जीरा डाल दे रहे हैं और जीरा को हल्का सा पानी डाल के इसमें हम पीस लेंगे। तरीके से दरदरा सा पिसा गया है। अब हम इसमें डालेंगे मूंग की जो दाल भिगो के रखे हैं, इसको इस तरीके से हम इसमें ले लेते हैं मिक्सर जार में और इसको हम इसमें पेस्ट बना लेंगे बढ़िया सा। ऐसे हम मूंग के दाल को देखिए कितना बढ़िया से पेस्ट बना लिए हैं। इसमें अदरक, लहसुन, मिर्चा, जीरा डाल के बना लिए हैं और हम डालना है इसमें चाट मसाला। एक चम्मच करीब डालेंगे और हम आधा से कम नींबू लिए हैं, नींबू डाल दे रहे हैं इस तरीके से। स्वाद के अनुसार नमक डाल दे रहे हैं और हम इसमें डालेंगे इनो। इनो डालने से बहुत अच्छा फूल जाता है, तो इसलिए हम इनो डाल रहे हैं और ये जल्दी बन जाता है। वैसे इसको रखना पड़ता है पंद्रह बीस मिनट, और इनो डालने से तुरंत की तुरंत बन जाता है। तो ऐसे हम इसको अच्छे से मिक्स कर ले रहे हैं। देख कितना बढ़िया सा ये डालने से ही, इसमें फेंटने से ही फूल रहा है, बहुत अच्छा बनता है मसाला। और ये साथ में इसको मिक्स कर ले रहे हैं। थोड़ा सा हम डालेंगे इसमें पानी, इसमें थोड़ी सी हम पानी डाल दे रहे हैं। ऐसे पानी डाल के इसको बढ़िया से हम मिक्स कर ले रहे हैं। अब हम इसमें डालेंगे थोड़ी सी प्याज, थोड़ी सी टमाटर। टमाटर प्याज को हम रफली काट लिए थे और हरा मिर्च डालेंगे थोड़ी सी, और धनिया की पत्ती डालेंगे और इसको बढ़िया से हम इसमें मिक्स कर लेंगे। ऐसे हम मिक्स कर लेते हैं। ये कितना अच्छा से इसमें मिक्स हो गया।
हम चढ़ा दिए गैस पे फ्राई पैन और इसमें हम लगा दे रहे हैं ऐसे तेल, हल्का हल्का सा इस तरीके से हम लगा दिए हैं। और इसमें हम कलछुल से ऐसे डालेंगे। देखिए, ऐसे हम इसको डाल के ऐसे फैला दे रहे हैं। बहुत बड़ा नहीं करना इसको, थोड़ा मोटा रहता है तो अच्छा लगता है। तो इस तरीके से हम इसको फैला दिए हैं। अब हम इसको एक तरफ़ पकने देते हैं। तो कितना बढ़िया ये फूल गया है। और इसको हम ऊपर से डालेंगे बारीक कटा हुआ प्याज, टमाटर भी डाल देते हैं। ऊपर से डालते हैं तो देखने में भी सुंदर लगता है और खाने में भी सुंदर लगता है। तो इस तरीके से हम डाल दे रहे हैं धनिया पत्ती और इसमें हम डालेंगे हरा मिर्च बारीक कटी हुई है। तो ऐसे डाल दिए हैं। अब एक तरफ़ इसको हम अच्छे से पकने देते हैं। ऐसे ही तेल डाल दे रहे हैं, बहुत ज़्यादा नहीं, हल्का हल्का डाल रहे हैं। कम तेल में हल्दी नाश्ता, बहुत अच्छा, बहुत टेस्टी। देखिए इस तरीके से हम इसको ऐसे पलट देंगे। कितना बढ़िया पलटा गया, देखिए एक तरफ़ कितना बढ़िया सा लाल हो गया है। बहुत हल्दी, बहुत टेस्टी नाश्ता होता है, झटपट बनने वाला होता है। देखिए देखिए मूंगलेट बन के तैयार है। और कितना बढ़िया, कितना अच्छा शानदार बना है। अब हम इसको ऐसे प्लेट में निकाल लेंगे। वाह, पिज्जा जैसे एकदम बिल्कुल बना है, बच्चे बहुत प्रेम से खाएँगे।
मूंगलेट बनकर तैयार हो गया है। खाइएगा, बनाइएगा, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कैसा बना है।